Hello kids, welcome back to your favourite channel Magnet Brains. मैं फिर से आ गई हूँ तुम्हें संडे को परेशान करने के लिए और मैं हूँ शिप्रा तिवारी। इस चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। हालांकि जो मैं आज आपको पढ़ाने वाली हूँ वो मैंने आपको पहले भी पढ़ाया है, पर पहले से याद आया कि क्यों ना एक बार हम लोग रिवाइज कर लें कि हमने लास्ट क्लास में पढ़ा क्या था। हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था classification on the basis of type of types of species. एक होती है मॉर्फो स्पीशीज जो कि एक जैसी दिखती है, एक होती है गैमो स्पीशीज जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है, एक होती है गैमो स्पीशीज जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करती है, और एक होती है दोनों स्पीशी, एक होती है ऐसी स्पीशी जो एसेक्सुअल और सेक्सुअल दोनों कर सकती है जैसे पैरामीशियम, प्लाज्मोडियम और हाइड्रा। एक होती है पैलेंटोलॉजिकल स्पीशीज, वो स्पीशीज जो कि फॉसिल में कन्वर्ट हो गई है और पैलेंटोलॉजिस्ट उसे निकालते हैं। एक होती है नियोन्टोलॉजिकल स्पीशीज जो कि लेटेस्ट में एक्सटिंक्ट हुई है। एक होती है सिंक्रोनिक स्पीशीज जो कि डिफरेंट लाइफ एरा में मिली जैसे डायनासोर और आर्कियोप्टेरिक्स। एक होती है एलोक्रॉनिक स्पीशीज जो डिफरेंट टाइम स्केल में मिली जैसे बहुत स्पीशीज मिली जैसे कि साइकस। सिम्पैट्रिक स्पीशीज जो एक ही पॉपुलेशन में एक नई स्पीशीज में कन्वर्ट हो गई। एलोपैट्रिक स्पीशीज बैरियर बीच में आ गया, दूर दूर चले गए तो कन्वर्ट हो गई। पैरापैट्रिक स्पीशीज दूर तो चले गए पर किसी और स्पीशीज के साथ कंज्यूम करके या रिप्रोड्यूस करके एक नई स्पीशीज बनाई, ठीक है। फिर ये इसका इमेज था। इंसुलर स्पीशीज वो स्पीशीज जो किसी पर्टिकुलर आइलैंड में ही रहती हैं जैसे कि डार्विन फिंचेस गैलापागोस आइलैंड में रहती हैं। की स्टोन स्पीशीज जो किसी भी वो इकोसिस्टम में टॉप कंज्यूमर होती हैं, ठीक है, जैसे jackal, fox, lion, tiger. Sibling species, species तो अलग अलग हैं पर देखने में एक जैसी होती हैं। नाउ अब आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन। हालांकि बच्चों इन रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में हम लोगों ने पहले ही पढ़ लिया था। और मैडम पहले की चीज तो हमें ऐसा है कि कल रात में हमने खाना क्या खाया था वो तो याद नहीं है हमें, आप पहले की बातें कर रही हैं। बस इसीलिए बस यही प्रॉब्लम होती है कि हम लोग किसी चीज़ को बार बार रिवाइज करते नहीं हैं। अब रिवाइज करते नहीं है तो बस वही रिफ्लेक्स एक्शन हो जाता है, आया टकराया और गया, कहाँ गया कुछ पता ही नहीं है, ठीक है। तो इसी रिफ्लेक्स एक्शन को जो है तो एब्जॉर्प्टिव एक्शन में कन्वर्ट करने के लिए फिर से एक बार लेके आई हूँ। हाँ, पर इसमें चेंज ये है कि मैं इसमें सिर्फ और सिर्फ आपको कैसे एग्जाम्पल बताऊंगी, सिर्फ और सिर्फ एनिमल के एग्जाम्पल बताऊंगी, ठीक है। सो Scientific Name, जैसा कि हम लोगों को पता है कि why we always use to give the scientific name to the particular organism, ताकि यूनिवर्सली उसको जो है एक्सेप्टेंस मिले, ठीक है। हम जैसे मान लीजिए हमारे यहाँ बिल्ली बोलते हैं किसको, कैट को, तो जाके अमेरिका में बोले, बोलोगे लुक एट दिस बिल्ली, तो तू क्या बोलेगा तुम्हें, बोलेगा क्या बिल्ली बिल्ली, why you are talking about बिल्ली, what is बिल्ली। सो आप बोलेंगे कैट। अगर इफ यू सपोज दैट आप चाइना में हैं तो क्या बोलोगे वहां जाके, बिल्ली बोलोगे, चाय वहां जो है चाउमीन खिला के भेज देगा वहां से, ठीक है। सो आप एक यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस के लिए किसी भी जानवर का एक नाम होना चाहिए। जैसे मैं हूँ, ठीक है, अब मैं जाके बोलूं कि hello this is me Shipra Tiwari, welcome to Magnet Brains, तो मैं भी वहां से मुझे डिपोर्ट कर दिया जाए। पर अगर मैं ये बोलूं किसी को भी I am a homo sapiens, तो जो भी पढ़ा लिखा व्यक्ति है एटलीस्ट ही और should be know, will know कि मैं बोल क्या रही हूँ, मैं एक इंसान के बारे में बात कर रही हूँ, ठीक है। तो किसी भी ऑर्गेनिज्म के यूनिवर्सल एक्सेप्टेंस के लिए हम लोगों के पास एक नाम तो होना ही चाहिए, और इसी, इसी दिक्कतों की वजह से हम एक ऑर्गेनिज्म का एक पर्टिकुलर नाम रख देते हैं। और दुनिया में कभी भी जाओ, ठीक है, हाँ, कि कभी भी जाओ तो भैया ऐसा है कि नाम उसी से मिला, उसी नाम से बोल दोगे तो समझ जाएगा किसके बारे में बात कर रहे हैं। अब जैसे कि स्नेक होते हैं, ठीक है, इंग्लिश जो लोग जानता है उसको लेते ठीक है स्नेक। अब तुम जाओ भाई, जाओ, अ, ब-, यू, युगांडा जाओ और जाके बोलो कि हे भोलेनाथ, हे शंकर भगवान, ठीक है, ये तो सर्प है। अब वो क्या जाने सर्प क्या है भाई। तो इसके लिए हमारे पास कुछ Scientific Names होने चाहिए ताकि पूरी दुनिया का लोग जब उसको गूगल करे तो समझ जाए कि हम किसके बारे में बात कर रहे हैं। So the scientific names are given to the animals and plants too, to as maintain the uniformity about the names all over the world, ताकि यूनिफॉर्मिटी बनी रहे। The names are assigned to the particular animal as per the guidelines of International Code of Zoological Nomenclature, ठीक है। तो बॉटनिकल, बॉटनिकल नाम देना है तो बॉटनिकल नॉमेनक्लेचर के बारे से देंगे, और अगर आपको किसी एनिमल का नाम देना है तो there is a, uh, community, there is a, uh, society called as International Code of Zoological Nomenclature, I U C Z N, I, I C Z N, ठीक है, इंटरनेशनल यूनियन भी इसको आप कह सकते हैं, तो आई यू सी जेड एन भी हो सकता है। तो हमेशा याद रखिए कि ये कम्युनिटी जो है अगले आ, आने वाले कुछ सालों में अगर कोई नया जानवर भी पकड़ के ले आए ना तुम, तो यही डिफाइन करेगी कि भैया इसका नाम क्या होना चाहिए, ठीक है। रूल्स क्या होने चाहिए, ठीक है, ये हम लोगों ने पहले भी शायद पढ़ रखा था। Scientific Name अगर आपने लिखना है तो हमेशा Scientific Name के कितने पार्ट होते हैं? हाँ मैडम दो होते हैं, एक होता है जीनस और एक होता है स्पीशीज। पढ़ाया था कि आया टकराया और चला गया। तो किसी भी Scientific Name के बेसिकली दो पार्ट होते हैं, एक होता है जीनस और एक होता है स्पीशीज। आई बात समझ में? सो जीनस को हमेशा किस लेटर से लिखते हैं? कैपिटल लेटर से लिखते हैं। तो किसी भी Scientific Name के दो वर्ड होते हैं, एक होता है जीनस जिसको आप जेनेरिक नेम कहते हैं, और एक होता है स्पीशीज जिसको आप स्पीशीज एपिथेट कहते हैं, पीछे लगता है ये। अगर हम बाइनोमियल nomenclature की बात करें तो किसी भी नाम के अंदर दो नाम होंगे, एक होगा जीनस, दूसरा होगा स्पीशीज। तो कितने पार्ट में नाम को डिवाइड किया प्यारे बच्चों? दो। तो इसीलिए इसको कौन सा nomenclature कहते हैं? बाइनोमियल nomenclature। Nomenclature का मतलब होता है नामकरण संस्कार। तो जिस दिन मेरा जन्म हुआ था ना, तो उसके चार दिन बाद नामकरण हुआ था। तो नामकरण में ऐसा था कि मेरा नाम बोले कि भाई लड़की हुई है, शिप्रा नाम रख दो इसका, और ऑटोमेटिकली जो है तो तिवारी टाइटल उसमें ऐड ही हो गया। तो one is the genus, second is the species, और नामकरण के दिन बड़ा मजा आया। ठीक इसी तरीके से हर जो ऑर्गेनिज्म होता है उसके दो नाम होते हैं, एक होता है जेनेरिक और एक होता है स्पीशीज, और इसे ही आप बाइनोमियल nomenclature कहते हैं, जिसे कार्ल वॉन लिन ने टेंथ एडिशन में दिया सिस्टेमा नेचुरी। बहुत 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 इंपॉर्टेंट है, एग्जामिनेशन में आता है। अब आधे से अधिक लोगों को ये टेंशन नहीं कि मैं पढ़ा क्या रही हूँ, आधे से अधिक लोगों को यही टेंशन है कि इतना चिल्ला क्यों रही हूँ। बेटा चिल्लाऊँगी नहीं तो तुम्हारे जो है फोर ब्रेन में घुसेगा कैसे, ठीक है। सो हमेशा ये याद रखिए कि किसी भी nomenclature में किसी भी नाम में दो नाम होंगे, एक जीनस और एक स्पीशीज। जीनस और स्पीशीज होने की वजह से इसे आप बाइनोमियल nomenclature द्विपद्धति नामकरण की कहते हैं, और इसे कैरोलस कार्ल वॉन लिन ने दिया। हमेशा मुझे कैरोलस लीनियस ही बहुत याद आते हैं। कार्ल वॉन ने, कार्ल वॉन लिन ने दिया इन द सिस्टेमा नेचुरी, ठीक है। कैरोलस लीनियस ही इनका दूसरा नाम है। तो अगली बार अगर कोई कार्ल वॉन लिन बोले ना तो वो कैरोलस लीनियस ही है, ठीक है। सो इन्होंने दिया tenth edition of Systema Naturae in 1758। He adopted it will consist three word genus, species and subspecies। पर हर जीव में, हर जानवर में सब स्पीशीज हो ये जरूरी बिल्कुल भी नहीं है, और अगर है तो वो अब बाइनोमियल nomenclature नहीं है प्यारे बच्चों, वो है ट्राइनोमियल nomenclature, ठीक है। आगे बढ़े, कोई दिक्कत कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। चलो नेक्स्ट इज, हमेशा जब भी आप नाम लिखते हैं तो जीनस का नाम होना चाहिए कैपिटल लेटर पे और स्पीशीज का नाम होना चाहिए स्मॉल लेटर में। बताया था कि भूल गए। नेक्स्ट इज, जब भी आप कोई Scientific Name लिखते हैं तो भाषा हमेशा लैटिन होनी चाहिए, ठीक है, because it is almost a dead language, so no modification is possible in the name names. तो ये एक डेड लैंग्वेज है, डेड लैंग्वेज जैसे हिंदी है, ठीक है। तो हिंदी में एक होता है लिटरेचर, एक होता है व्याकरण, एक है इंग्लिश, एक होता है लिटरेचर, एक होता है व्याकरण। लैटिन एक ऐसी भाषा है जिसमें जो एक बार बन चुकी है उसमें आप कभी कोई अब मॉडिफिकेशन नहीं कर सकते, ठीक है। Some time name is Latinized like Americana, Africana, Indica, Benghalensis, Gigantica, ठीक है, सो गंगाटिका, ठीक है, तो गंगा में पाए जाने वाले होते हैं, ठीक है, गंगेटिका। सो लैटिनाइज्ड, कभी-कभी नाम को ही लैटिनाइज कर देते हैं हम लोग, जैसे Americana, Africana, Indica, Bengalensis, Gangetica, so many, ठीक है। नाउ साइंटिफिक नेम जो है वो हमेशा इटैलिक्स में प्रिंट होगा, कर्सिव लेटर में ही प्रिंट होगा। तो भाषा भले ही लैटिन हो पर वर्ड शुड बी इटैलिक्स, और if it is hand written then Roman style चलेगा, ठीक है। तो अगर आप प्रिंट कर रहे हैं तो याद रखो it should be in the italics, और अगर हाथ से लिख रहे हो तो रोमन भी चलेगा। Then it will be underlined, ये हमेशा याद रखें अंडरलाइन। एक बार क्या हुआ कि मैं कॉलेज में थी, ठीक है, थोड़ा let me drink some water and I will tell you a story. तो एक बार एक मैं कॉलेज में थी, मैंने बहुत बेहतरीन नोट्स बनाए और फिर मैं उसको चेक कराने के लिए ले गई, ठीक है, चेक कराने के लिए ले गई और एचओडी ने मेरे मुंह पे फेंक दिया, ठीक है, ले जाओ इसको, क्या करके लाया, कुछ नहीं आता है। पूरे दो दिन लगे मुझे उस नोट्स में ये आइडेंटिफाई करने की कि what is wrong with this, ठीक है। आपको पता है कि उसमें रॉन्ग क्या था, क्योंकि मैं एक बैक्टीरिया के बारे में लिख रही थी जिसका नाम है क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनाई, और क्लॉस्ट्रीडियम टिटेनाई के आगे मैंने नीचे मैंने अंडरलाइन नहीं लगाया था, किसी भी जगह नहीं लगाया था, इसलिए उनने मेरी पूरी कॉपी जो है तो फेंक दी मेरे मुंह पे। I feel so insulted. बाद में आ, मुझे समझ में आया कि, कि गड़बड़ क्या थी। तो हमेशा ये याद रखिए कि जब भी आप कोई नाम लिखते हैं तो it should be in the underline manner. अगर अंडरलाइन नहीं किया है तो जैसे एचओडी ने मेरे मुंह पे कॉपी फेंकी वैसे ही आपके एग्जाम में वो पूरा पूरा आंसर गलत हो जाएगा। तो अगली बार कॉपी लिखें तो इस चीज का ध्यान रखें, ठीक है। नाउ ठीक है, अब देखिए ध्यान से, तब तक मैं थोड़ा पानी पीती हूँ। हम्म, the name given to the animal first time will be the recognized, only recognized name. The name later will be the synonyms of the first name. तो पहली बार जो है, अच्छा <clears throat> जैसे मैं हूं ना, मैं अपनी ही बात करूं, मैं दूसरे की बात क्यों करूं। जैसे मेरे बाहर का नाम है शिप्रा तिवारी, ठीक है, बट घर पे लोग मुझे कुछ भी बोल देते हैं जो उनका मन करता है। तो पहला जो मेरा नाम है ना वो मेरा फाइनलाइज्ड नाम है, ठीक है। अब दुनिया में जैसे ही मैं ऑफिस में आती हूँ तो लोग कहते हैं शिप्रा मैडम आ गई। जब भी मैं किसी लेक्चर को लेने जाती हूँ तो कहते हैं बायो शिप्रा मैडम पढ़ाएंगी। नोबडी नोज कि मेरे घर का नाम क्या है। घर पे तो कुछ भी किसी को बोल दे, चुट्टी मुट्टी गिट्टी पिट्टी कुछ भी बोल दो, तो जो भी बाद के नाम आते हैं वो हमेशा साइनोनिम होते हैं और जो पहला नाम होता है वही रिकॉग्नाइज्ड नेम होता है, ठीक है। नाउ उसके बाद हम लोग बात करेंगे द नेम ऑफ ऑथर की, ठीक है। कई बार जो है हर कोई क्रेडिट लेना चाहता है, भाई इनको कैसे छोड़ दे अपन। So let's talk about the name of author, जिन्होंने एनिमल को फर्स्ट टाइम नाम दिया है, ठीक है, वही उसका ऑथर होता है। The will be written in the Roman style, तो जो ऑथर का नेम होगा वो हमेशा रोमन स्टाइल में लिखा जाएगा। आफ्टर द नेम किसके बाद लिखा जाएगा? स्पीशीज के नाम के बाद लिखा जाएगा, ठीक है। It will begin with the capital letter and it will no underline, ठीक है। तो हमेशा ये याद रखिए कि जीनस और स्पीशीज के नीचे तो अंडरलाइन रहेगा, पर अगर उसका ऑथर नेम आप लिख रहे हैं तो पहला वर्ड जो है वो कैसा रहेगा? कैपिटल रहेगा, बाकी स्मॉल रहेंगे, पर स्टाइल रोमन रहेगा और अंडरलाइन नहीं रहेगा। तो होमो सेपियंस लिन, तो ह्यूमन बीइंग का साइंटिफिक नेम जो है वो लिनियस ने दिया है। होमो सेपियंस के आगे आप लगाएंगे क्या? अंडरलाइन नीचे लगाएंगे, पर लिन के आगे आपने अंडरलाइन नहीं लगाना है, ठीक है। रोमन स्टाइल में लिखना है, लेटर लिन का एल कैपिटल होगा। The name of genus is always single word, हमेशा ये याद रखिए कि जीनस एक सिंगल वर्ड है होमो, और स्पीशीज एक सिंगल वर्ड है, ठीक है, ओके। तो स्पीशीज का वर्ड कम, जैसे कि जीनस हमेशा सिंगल रहेगा, पर स्पीशीज में आप दो तीन वर्ड कंबाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो जैसे कि जिराफ लिखा हुआ है, जिराफा कैमेलोपैरडालिस, ठीक है। तो जिराफा कैमेलोपैरडालिस, कैमेलोपैरडालिस में दो वर्ड आपको जुड़ाए जुड़े दिखाई दे रहे हैं। तो जीनस हमेशा एक सिंगल नाम रहता है, जबकि स्पीशीज में दो तीन चीजें कंबाइन हो सकती हैं, ठीक है। No two species can have same name with a single genus, likewise no two genera can have same name in the whole animal kingdom, ठीक है। हमेशा याद रखिए कि किसी भी जीनस की जो दो स्पीशीज हैं उनका नाम सेम नहीं हो सकता। अब आलू और बैंगन, आ, वो नहीं, आलू और मिर्ची, ठीक है। तो या होमो की बात करूं, Homo is a genus genus but उसकी स्पीशीज है निएंडरथैलियंसिस, सेपियंस, ठीक है, पैकियंसिस, पर जीनस सेम है, पर हर ऑर्गेनिज्म की स्पीशीज एक जैसी हो ये जरूरी नहीं है। और animal kingdom में हर फाइलम में जीनस भी अलग-अलग ही होते हैं। तो अगर इंसान का जीनस है वो इंसान का ही जीनस रहेगा, मगरमच्छ का जीनस है तो मगरमच्छ का जीनस रहेगा, ठीक है। नाउ तो ये आपका जिराफ का मैंने फोटो लगा रखा था। Now however the species may have same name in the different genera, ठीक है। कभी कभी ऐसा होता है कि स्पीशीज का नाम भी सेम हो सकता है, ठीक है। जैसे कि नेक्टर अमेरिकाना, ये किसका नाम है? हुकवॉर्म, पैरासाइट है, ये पूरा खाना ले लेता है आपके अंदर से, ठीक है। उसके बाद पेरीपेलानेटा अमेरिकाना बहुत बेहतरीन एक नंबर एग्जाम्पल है जो सब जगह पाया जाता है और आतंक मचाता है, which is the cockroach. Pipa americana, it is a Toad, look at this Suriname toad जो कि सुरंग जैसे एरिया पे रहता है, ठीक है, और अंदर जमीन के रहता है। Rhea americana, it is American ostrich, okay. तो आपने क्या देखा, हमने देखा अमेरिकाना। तो कई बार बहुत सारी ऐसी भी स्पीशीज है जिनका जीनस तो अलग रहता है पर स्पीशीज एक जैसी रहती हैं, सो ये एक्सेप्शन होते हैं, ठीक। नाउ टॉटोनिम बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान से समझें, टॉटोनिम बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। देखिए, the scientific name of an animal which has the same name of the genus and species, ठीक है। टॉटोनिम क्या होता है? टॉटोनिम वो होता है, सपोज दैट कि मेरा नाम होता है शिप्रा शिप्रा, ठीक है, अशोक भैया का नाम होता है अशोक अशोक, ठीक है, तो it is called as tautonym. जब आपके जीनस और आपकी स्पीशीज इन दोनों का नाम सेम हो तो ऐसी कंडीशन में आप इसे टॉटोनिम कहते हैं। प्लीज इसे याद रखना, ठीक है। जैसे गोरिल्ला गोरिल्ला, सस सस, सुअर का नाम होता है सस सस, गोरिल्ला का नाम होता है गोरिल्ला गोरिल्ला, रैट का नाम होता है रैटस रैटस, ठीक है। So look at this beautiful gorilla, isn't it so beautiful, ठीक है। वर्नाकुलर नेम हमेशा जब आप किसी ऑर्गेनिज्म को समझने के लिए, जानने के लिए, पढ़ने के लिए उसके साइंटिफिक नेम के साथ आप उसे किसी लोकल नेम से बुलाने लगते हैं, जैसे कि एस्कैरिस लुम्ब्रिकॉइड, इसे आप राउंड वॉर्म कहते हैं क्योंकि इसका जो फीमेल और रहती है वो नीचे, जो मेल रहता है सॉरी, वो नीचे से राउंडेड रहता है, फीमेल तो स्ट्रेट होती है। पिनवॉर्म एंट्रोबियस वर्मिकुलरिस, पिनवॉर्म क्योंकि इसके ऐसा अटैच होता है होस्ट से, पिन जैसे स्ट्रक्चर होते हैं इनके पास, तो इसे आप पिनवॉर्म कहते हैं। Both tautonym and vernacular names are not included in the international uh, naming system or International Union of Zoological Nomenclature, ठीक है। So this is all about the scientific name and the nomenclature system. मैंने इसको पहले भी आपको पढ़ाया था, पर आज आपको और ज्यादा चीजें क्लियर होंगी, जैसे टॉटोनिम पता चल गया होगा, वर्नाकुलर नेम पता चल गए होंगे, कैसे साइंटिस्ट का नाम लिखा जाता है, किस स्टाइल में लिखा जाता होगा, और कुछ zoological name. In the next class I will tell you the relationship between the organisms, किस किस प्रकार का हो सकता है। सो, घर पे रहिए, रेस्ट करिए, संडे है और लेक्चर को आराम से देखिए। Thank you so much.